हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Doon Tastes में। आज की रेसिपी होने वाली है mutton tikka boti, जो कि ये बहुत ही सिंपल मसालों से फटाफट बनने वाली रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग mutton tikka boti से। तो सबसे पहले ये मैंने बोनलेस मटन के पीस लिए हैं, तो इसके आपको ना मीडियम साइज़ के पीस आप करा लीजिएगा। तो बोनलेस इसमें मटन के पीस चाहिए। अब इसको अच्छे से वॉश कर लिया था। अब इसमें मैंने तीन से चार चम्मच दही ऐड किए हैं और एक चम्मच मैंने अदरक का पेस्ट ऐड किया है और उसके बाद में फिर एक से दो चम्मच आपको इसमें लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। और ये थोड़ा सा मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड किया है और इसमें थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड कीजिएगा। और फिर उसके बाद में कुटी हुई लाल मिर्च आपको इसमें ऐड करनी है और फिर थोड़ा सा इसमें टिक्का मसाला ज़रूर ऐड कर दीजिएगा। और फिर उसके बाद में थोड़ा सा फूड कलर रेड वाला इसमें ऐड कर दीजिएगा और फिर नमक अपना टेस्ट के हिसाब से ऐड करके और इन पीस में, पीसों में ये सारे मसालों को अच्छी तरीके से आपको मिलाना है। तो खूब अच्छी तरीके से आप इन सारे मसालों को पीसों में मिला के और इसको फिर हमें कम से कम आधे घंटे के लिए रखना है। और उसके बाद जब आधे घंटा हो जाए तो फिर एक प्रेशर कुकर लीजिएगा और उसमें फिर ये सारे मटन के जो पीस हैं मसाला लगे हुए इन सबको प्रेशर कुकर में आप डाल दीजिएगा। तो सारे ये मीट को जितना भी ये हमारा मटन के बोनलेस मीट है तो ये सारे पीसों को इसमें डाल के थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कीजिएगा। ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, थोड़ा पानी ऐड करना है क्योंकि मटन भी अपना पानी छोड़ेगा। अब इसके बाद हमें इसमें सीटी लगानी है, तो कम से कम आप पाँच से छः सीटी लगा दीजिएगा। और सीटी लगाने के बाद में अब हम इसको चेक करते हैं। तो अब ये देखिए इसमें थोड़ा सा पानी भी है और अभी आपके पीस हल्के से अभी थोड़ा सा टाइट हैं, तो इसी पानी में हम इसको अच्छी तरीके से इसको कुक करेंगे। तो इसी पानी में अच्छे से हमें पकाते रहना है और जब इसका सारा पानी अच्छी तरीके से ड्राई हो जाए, जब तक कि ड्राई ना हो तब तक आप इसको भूनते रहिएगा। अब ये देखिए हमारे सारे पीस मसाले में अच्छी तरीके से ये मिल चुके हैं और अच्छे से ये पूरा ड्राई हो गया है। अब इसमें हमने नींबू का रस निचोड़ा है, तो इसमें नींबू का रस भी थोड़ा सा आपको ऐड करना है, इससे अच्छा चटपटा टेस्ट आ जाएगा बोटियों में। अब इसको अच्छी तरीके से आपको मिला लेना है सारे रस को और उसको ठंडा कर देना है। फिर इधर एक पैन में मैंने ना मक्खन लिया है, आप चाहें तो ऑयल भी ले सकती हैं, लेकिन मक्खन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो आप इसमें पहले मक्खन डाल के अच्छे से फैला दीजिएगा और उसके बाद में फिर जितनी भी ये हमारे ये मटन के पीस थे इन सबको अच्छी तरीके से आपको फैलाना है। तो आपको एक एक करके सारे पीसों को अच्छी तरीके से फैला दीजिएगा। तो अब ये सारे पीस मैंने इसमें अच्छी तरीके से फैला दिए हैं और अब हमें पहले एक साइड से इसको मीडियम फ्लेम में पकाना है। तो अब ये देखिए, एक साइड से मीडियम फ्लेम में जब ये अच्छे से देखिए कुक हो गए हैं तो अब इनको ना हमें फिर पलट देना है। तो अब मैंने ये सारे पीसों को धीरे धीरे करके इसको पलट दिया है। तो क्योंकि ये तो पीस हमारे पहले से ही पक चुके हैं तो बस ना मीडियम फ्लेम में आपको बटर में अल्टी पल्टी करना है। तो अब इसको दोबारा फिर पलट दीजिएगा और पलटने के बाद में फिर हमें इसमें थोड़ा सा इसमें स्मोकी फ्लेवर भी देना है, जिससे कि बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब हम इसमें थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर देते हैं। तो कोयला रख के आप इसमें स्मोकी फ्लेवर दे दीजिएगा, तो जिससे हमारा ये मटन का टिक्का बोटी हमारी रेडी हो जाएगी। तो अब ये देखिए, हमने इसमें अच्छे से इसमें स्मोकी फ्लेवर दे दिया था। अब ये हमारी जितनी भी ये बोटियाँ हैं मटन की, तो ये बनकर रेडी हैं। तो ये मटन की टिक्का बोटी अब हमारी बनकर रेडी हो चुकी हैं। तो अब इन सबको हमें एक एक करके अपना एक प्लेट में सर्व कीजिएगा। तो ये देखिए, अंदर से देखिए कितनी अच्छी तरीके से पक चुकी है ये हमारी मटन की बोटियाँ और एकदम जूसी बनेगा। तो इस रेसिपी को ना आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये बहुत ही कम मसालों में बनकर रेडी होती है। तो इसको आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा।